नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका jyotish के इस प्रोग्राम में। आज हम बात करने वाले हैं कन्या राशि कन्या लग्न वालों के लिए कैसा रहेगा अप्रैल का महीना। देखिए, अगर हम कुंडली पर आते हैं आपकी गोचर कुंडली पर, तो इस तरह से दिखती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर छह नंबर लिखा है प्रथम भाव में। देखिए, अगर आपका कन्या लग्न है तो आपकी जो जन्म कुंडली है उसके प्रथम भाव में यहाँ छह लिखा होगा। अगर आपकी कन्या राशि है तो जहां पर आपका चंद्रमा है वहां पर छह नंबर लिखा हुआ है, क्योंकि जो छह नंबर है ये काल पुरुष की छठी राशि को दिखाता है। अगर प्रथम भाव में है तो वो लग्न है। कई बार ऐसा होगा कि छह नंबर भी लिखा होगा यहाँ पर और आपका चंद्रमा भी यहाँ आ जाए तो राशि भी आपकी कन्या हो गई। किसी भी प्रेडिक्शन के लिए, किसी भी जीवन के क्षेत्र के लिए चंद्र कुंडली और लग्न कुंडली दोनों को ही देखा जाता है। अगर कोई भी ये कहता है कि भाई लग्न से ही देखो या चंद्र से देखो, तो वो दोनों ही केस में गलत हो जाता है। दोनों को ही देखना चाहिए। अगर संशय है तो कई बार ऐसा होता है कि किसी किसी की लग्न कुंडली ज़्यादा हैवी होती है, वो थोड़ा ज़्यादा कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट होती है, तो थोड़ा लग्न से ज़्यादा देख सकते हैं। या फिर किसी की चंद्र कुंडली थोड़ा चंद्र जिस राशि में है वो मजबूत है या वहाँ पर ज़्यादा ग्रह हैं तो चंद्र से देख सकते हैं। और कॉमन अगर हम बात करें तो दोनों से ही देखना चाहिए। तो अगर हम देखते हैं प्रथम भाव में देखिए कोई ग्रह नहीं है, द्वितीय भाव में भी कोई नहीं है, तृतीय भाव में आपके वृश्चिक राशि में केतु गोचर कर रहे हैं ज्येष्ठा नक्षत्र में। चतुर्थ भाव में आपके धनु राशि है, ग्रह कोई नहीं है। पंचम भाव में आपके मकर राशि में शनि गोचर कर रहे हैं श्रवणा नक्षत्र में, भगवान श्री विष्णु से जुड़े हुए नक्षत्र में। अगर हम छठे भाव पर आते हैं जहां पर गुरु गोचर कर रहे हैं कुंभ राशि में, और गुरु यहां पर आ जाएंगे आपके छह तारीख को कुंभ में आ रहे हैं। कुंभ का मेला भर रहा है इस वजह से ही, क्योंकि कुंभ में जो गुरु होते हैं बहुत अच्छा करते हैं, बहुत ही स्पिरिचुअल साइन है ये कुंभ। तभी कुंभ का मेला बारह साल बाद भरता है ना, गुरु बारह साल बाद घूम के वहां आते हैं। बहुत ऑस्पिशियस टाइमिंग है और अब से लेकर सितंबर तक गुरु वहीं रहने वाले हैं। आपके लिए उसका क्या रिजल्ट है वो एक अलग टॉपिक है, पर ओवरऑल गुरु का कुंभ में आना स्पिरिचुअलिटी के लिए बहुत अच्छा है। धर्म, ज्ञान, आप हायर ट्रुथ, एक तो फिजिकल ट्रुथ है जो हम देख पाते हैं, एक इससे भी परे है जो फिजिकलिटी से भी परे है, वो जो ज्ञान है, जो स्पिरिचुअल ज्ञान है, आत्मज्ञान है, उसके लिए बहुत अच्छा समय है। इसके बाद देखिए सप्तम भाव में शुक्र, सूर्य और बुध तीन तीन ग्रह हैं।
इनमें से जो बुध हैं, इनमें से जो बुध हैं वो सोलह तारीख तक, सूर्य जो है तेरह तारीख तक और शुक्र जो है दस तारीख तक यहाँ पर हैं। शुक्र यहाँ उच्च के हैं और आपके योग कारक ग्रह होकर सप्तम में है तो बहुत अच्छा है। सूर्य यहाँ पर आपके तेरह तारीख तक हैं, उसके बाद आपकी मेष संक्रांति है, मतलब कि नए साल की शुरुआत है। जी हाँ, असली साल तो यही है जब सूर्य काल पुरुष की प्रथम राशि में गोचर कर रहे हैं और हमारे यहाँ इसी को, इसी ज्ञान के आधार पर इस तरह का न्यू ईयर मनता था। अब वो फेमस नहीं रहा, क्यों नहीं रहा पता नहीं, लॉजिकल है और एस्ट्रोलॉजी की दृष्टि से भी सही है और उससे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, पर फेमस थर्टी फर्स्ट दिसंबर वाला ही है, ऐसा क्यों है पता नहीं, पर नए साल की आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इसके बाद देखिए बुध तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पर रहेंगे सोलह तारीख तक, उसके बाद अष्टम में आ जाएंगे। तो ये सारे ग्रह पहले यहाँ पर हैं, फिर यहाँ पर आ रहे हैं अष्टम भाव में मेष राशि में। अगर मंगल और राहु की बात करें तो वो दोनों के दोनों महीने के शुरुआत में वृषभ राशि में नवम भाव में गोचर करते हुए दिखाई देंगे। मंगल तेरह तारीख को फिर आपके दसम भाव में मिथुन राशि में गोचर करेंगे और एकादश भाव में कोई ग्रह नहीं है, द्वादश भाव में भी आपके कोई ग्रह गोचर नहीं कर रहा कन्या राशि कन्या लग्न वालों के लिए। अब रिजल्ट पर आते हैं तो रिजल्ट कैसा रहेगा देखिए, ग्रहों की स्थिति के अनुसार और दशा महादशा के अनुसार रिजल्ट थोड़े अलग अलग होंगे। ये एक आम गोचर रिजल्ट है जो करोड़ों कन्या राशि वालों के लिए है। इसके अलावा एक आपकी प्रारब्ध कुंडली है जो आप जन्म से लेकर आए हैं, जहां आपका प्रारब्ध लिखा है, जिसके बारे में चाणक्य कहते हैं और श्री युक्तेश्वर ने कहा है कि मतलब व्यक्ति जन्म ही तब लेता है कि जब उसका आने वाला जो समय है वो उस तरह के ग्रह हों जो उसकी यात्रा में सफलता प्राप्त करें। तो वो आपकी जन्म कुंडली की बात कर रहे हैं। ये गोचर कुंडली है, एक आम है, तो सारी की सारी बातें हम जो कहने वाले हैं वो कुछ लोगों के लिए सही होंगी, कुछ के लिए दूसरी, कुछ को लिए तीसरी, या कुछ के लिए बहुत कम ही सच हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन कुंडली में आपके, आपकी जन्म कुंडली में आपके कैसे ग्रह नक्षत्र हैं, कैसी दशा महादशा चल रही है। अब देखते हैं, शुरुआत करते हैं आपके लग्नेश से। देखिए लग्नेश आपके बुध हैं और नीच के जरूर हैं पर सप्तम भाव में है सोलह तारीख तक। साथ में शुक्र वहां पर है दस तारीख तक। तो दस तारीख तक या आप कह सकते हैं सोलह के आसपास तक शादी विवाह के लिए बहुत अच्छा समय है, किसी से मुलाकात के लिए बहुत अच्छा समय है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो नए दोस्त बन सकते हैं, नई सहेली या कोई फ्रेंड आपका बन सकता है। पढ़ाई में मन लगेगा दस तारीख तक, सोलह तारीख तक पढ़ाई के लिए काफ़ी अच्छा समय आप उसको कह पाएंगे। और आपके जीवन में दूसरे लोगों की काफ़ी इंपॉर्टेंस रहेगी। बाहर वाले लोग या आपकी पति पत, अगर आप पति हैं, आपके पति पत्नी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, उनके उनके ऊपर बहुत फोकस रहने वाला है। अगर हम बुध की बात करते हैं, पर बुध यहाँ पर रहेंगे कब तक? सिर्फ सोलह तक, सोलह तक, आधे महीने तक आप कह सकते हैं। उसके बाद अष्टम में जाएंगे। जैसे ही अष्टम में जाते हैं और अगर आपकी बुध की दशा महादशा है तो कह सकते हैं कि थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखें, पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा मेहनत करनी होगी, मन थोड़ा इधर उधर भटक सकता है। हालांकि अगर आप रिसर्च में हैं, आप किसी गहरे सब्जेक्ट को समझना है, आपका इस तरह का काम है, मैथमेटिक्स है, jyotish है, एस्ट्रोलॉजी है, इस तरह का कोई काम है, आप साइंटिस्ट वगैरह हैं तो बहुत बढ़िया है। आप इंश्योरेंस के काम में हैं, आपका काम किसी तरह से भी डेथ से जुड़ा हुआ है, जैसे डॉक्टर्स होते हैं जो पोस्टमार्टम करते हैं, रीजन पता करते हैं कैसे मृत्यु हुई, इस तरह का, या फिर बैंक से, फाइनेंस से है थोड़ा सा, तो अदर पीपल मनी, दूसरों के पैसे का कोई काम है उसके लिए अच्छे हैं। पैतृक संपत्ति मिल सकती है, पैतृक संपत्ति आदि मिल सकती है, अचानक से कोई धन लाभ हो सकता है, पर जो मेहनत करके लाभ होता है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत होगी तब थोड़ा लाभ होगा। ये यहाँ पर बुध बता रहे हैं आपको। बुध जब यहाँ पर होंगे तो दृष्टि लग्न पर होगी, जब बुध यहाँ पर होंगे तो द्वितीय भाव पर होगी। तो 16 तारीख तक लग्न की लग्नेश लग्नेश की लग्न पर दृष्टि आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छी है, फेम नेम के लिए अच्छी है, पद प्रतिष्ठा प्रमोशन के लिए भी अच्छी है। और खास बात यह है कि 10 तारीख तक शुक्र का भी सपोर्ट आपको मिल रहा है, तो महीने की शुरुआत में पद प्रतिष्ठा प्रमोशन आदि का चांस बनता है, शादी विवाह आदि के चांसेस बनते हैं, किसी से मुलाकात के चांसेस बनते हैं, कहीं अब्रॉड आदि जाके पढ़ने के चांसेस बनते हैं, स्थान परिवर्तन जो कि आपके लिए शुभ हो, धन पैसा आने के चांस बनते हैं। किसके थ्रू? पार्टनर के थ्रू, पति पत्नी के थ्रू, पार्टनरशिप के थ्रू, बिजनेस के थ्रू। क्योंकि द्वितीय भाव का स्वामी शुक्र वो भी दसम में जा सप्तम में जाकर उच्च का हो रहा है, पर वो 10 तारीख तक ही है, 10 के बाद वो अष्टम में जाएगा। तो आप कह सकते हैं 10 के बाद थोड़ा सा पैसे के मामले में थोड़ा सा सावधान रहें, कोई बड़ा रिस्क ना लें 10 के बाद, खास करके अगर शुक्र की दशा महादशा है तो। और उसमें भी ऐसा नहीं है कि खराब ही है, अगर शुक्र आपकी कुंडली में अच्छे हैं और शुक्र की दशा महादशा है तो भले ही शुक्र अष्टम में जा रहे हो, चीजें ठीक ही रहेंगी। पर अगर शुक्र बुरे हैं और गोचर में भी अष्टम में जाते हैं तो फिर थोड़ा सा महिलाओं को लेकर कोई बात करते हैं उसको थोड़े सावधान रहें, उनसे कोई पंगे में ना पड़े, उनकी थोड़ी सहायता करते रहें। और बाई चांस किसी स्त्री से कोई झगड़ा होता है, भले ही आप खुद स्त्री हो तब भी, तो उसको प्यार से मोहब्बत से निपटाने की कोशिश करें, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। शुक्र का अष्टम में गोचर बुरा नहीं है, अचानक से धन लाभ करा सकता है, पैतृक संपत्ति मिल दिला सकता है और शादी विवाह किसी उच्च घराने में करा सकता है, पर मर्यादा के क्षेत्र में थोड़ा ध्यान रखें। कुछ डिसफेम ऐसा कुछ हो सकता है जिससे आपको थोड़ा डिसफेम करने की कोई कोशिश करे। ये ऑफिस पॉलिटिक्स भी हो सकती है, बैकबाइटिंग भी हो सकती है, कुछ इस तरह का, तो उसके प्रति अवेयर रहें, अपनी वाणी का ध्यान रखें। कहीं कोई आपकी कहे हुए का कोई दूसरा मतलब निकाल के उसको फेमस ना कर दे, इस चीज़ का ध्यान रखें। कई बार आपने जो कहा वो उसका मतलब आपने जो सोचकर कहा तो कुछ और था और दूसरे कुछ और ही बना देते हैं। ऐसा आजकल बहुत ज़्यादा हो गया, आप जो भी कहेंगे उसको अपने अकॉर्डिंग लोग बताएंगे, भाई इसने इसलिए कहा है, आपसे नहीं पूछेंगे आपने क्यों कहा है। तो ये पॉलिटिक्स का ज़माना है, तो उसमें थोड़ा सा ध्यान रखें।
इसके बाद देखिए हमने बुध बुध को देखा, शुक्र को थोड़ा सा लिया, अब थोड़ा सा शुक्र को और गहराई से अगर लें तो 10 तारीख तक नवम का जो स्वामी है वो सप्तम में है और द्वितीय भाव का स्वामी सप्तम है। नवम है क्या? नवम आपका भाग्य है, गुरु हैं, गुरुदेव हैं, आपका दे, आपका ज्ञान है, बुद्धि है, हायर एजुकेशन है। कहाँ आ रहा है? सप्तम में आ रहा है। भाग्य सप्तम के थ्रू आ रहा है तो पत्नी के थ्रू लाभ, स्त्रियों के थ्रू लाभ, या फिर पिता के थ्रू भी, पिता से संबंधों में सुधार हो सकता है। और धन आ सकता है आपका, कहाँ से आ सकता है? तो लॉन्ग जर्नी से आ सकता है, कोई दूर से आपकी सहायता कर सकता है। फैमिली जो है आपकी वो किसी तरह से आपके जीवन में सपोर्ट कर सकती है, कैरियर के क्षेत्र में लेकर या जॉब में या बिजनेस में फैमिली का सपोर्ट आपको मिलेगा। फैमिली किसी तरह से रोल अदा कर सकती है आपके धन में। इसका एक दूसरा पहलू भी है कि अगर शुक्र आपकी कुंडली में अच्छे नहीं है तो आपके परिवार में से ही कोई जो है थोड़ा इंटरफेयर करने की कोशिश करेगा आपके काम में, आपके बिजनेस में, ये भी हो सकता है। डिसाइड करेगी जन्म कुंडली, यहाँ से संभावनाएं दिखेंगी और हंड्रेड परसेंट है कि कुछ ना कुछ लोगों के बाद लाइफ में इनसे मिलती जुलती बातें होती रहेंगी, डिपेंडिंग अपॉन उनकी कुंडली और किसकी दशा महादशा है। अब हम थोड़ा सूर्य की बात कर लेते हैं। देखिए सूर्य आपके पंचमेश, काल पुरुष की पंचम राशि के स्वामी और आपके द्वादश भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में आ रहे हैं। अब ये द्वादश भाव है क्या? ये फॉरेन लैंड है, फॉरेन कल्चर है, विदेश है, दूर की यात्राएं हैं, आत्मज्ञान है, स्पिरिचुअलिटी है, धोखा है, गरीबी है, चीजों का खो जाना है, मिट जाना है, दूसरी डायमेंशन है, भूत प्रेत आदि भी है, समाधि भी है और बैड प्लेजर भी है, मंदिर भी है और शमशान भी है। वो ट्वेल्थ हाउस है, बड़ा ही कह सकते हैं कि इस तरह का हाउस है जिसको समझना थोड़ा मुश्किल होता है। और उसका लॉर्ड आ रहा है सप्तम में। एक तो ये एक स्पाउस की यात्रा हो सकती है, स्पाउस कहीं दूर जा सकता है, किसी दूर के व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है जो बाद में आपका पति पति बन जाए। दूसरा ये भी है कि थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखें, या तो आप कहीं लॉन्ग जर्नी पे जा सकते हैं या फिर सेहत तो है थोड़ी सी बहुत ज़्यादा अच्छी ना रहे, खास करके आपके पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, स्पाउस आदि, पार्टनर की भी हो सकती है। इस तरह की यहाँ पर बनती है सिचुएशन। आपका जो पार्टनर है, पति पत्नी है, दोस्त है, आजकल लोग लिव इन रिलेशन में भी रहते हैं, तो वो भी एक तरह का पुराने जमाने का तो गंधर्व विवाह हो गया, वो थोड़ा डोमिनेंट होने की कोशिश करेगा करेगा या करेगी। वो ये कह सकता है कि भाई इस तरह से कीजिए, या कह सकती है कि भाई ये काम तो ऐसे ही करिए आप। तो सुन लीजिए, मान लीजिए, अगर वो सही है तब तो हंड्रेड परसेंट मान लेना है, अगर गलत भी है तो लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, प्यार से समझाने की कोशिश करनी है। कई बार शब्दों के अभाव में, बातों के अभाव में, कम्युनिकेशन के अभाव में अक्सर लोग एक दूसरे को समझ नहीं पाते हैं, अपने दिमाग से ही सोचते हैं, अपने तथ्यों को ही देखते हैं और रिश्ते का मतलब ही दो के बीच है। जब तक दूसरे को आप सुन नहीं रहे, समझ नहीं रहे, उसके तथ्यों को उसी तरह से नहीं सुन रहे जैसे आप अपने को सुनते हैं, अब तो फिर वहाँ रिश्ते नहीं चलते। रिश्ते का मतलब होता ही दो के बीच है, तो दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस देंगे, बल्कि दूसरे को थोड़ी ज़्यादा ही देंगे और दूसरा भी थोड़ी आपको ज़्यादा ही देगा, वही रिश्तों में मधुरता रहती है, वही रिश्ते चल पाते हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। चौदह तारीख के पास सूर्य जो है अष्टम में आएंगे, स्वास्थ्य का ध्यान रखें, पिता के साथ रिश्तों में ख्याल रखें, बॉस आदि के साथ रिश्तों में ध्यान रखें, खर्चा आदि आ सकता है, कैरियर में कुछ छोटा मोटा चेंज आने के चांसेस बनते हैं। यहाँ पर इतने सारे ग्रह अष्टम स्थान में रहेंगे, उनमें से आपका बुध भी हैं जो कि दसम भाव के पद पद प्रतिष्ठा प्रमोशन उपलब्धि को दिखाते हैं, सूर्य हैं जो कि खर्चे व इंपोर्ट एक्सपोर्ट को दिखाते हैं, और शुक्र हैं जो कि आपके भाग्येश हैं, धनेश हैं। तो इन सब चीज़ों में बदलाव आ सकता है, कार्य में बदलाव आ सकता है, धन में बदलाव आ सकता है, नौकरी में बदलाव आ सकता है, सेकंड हाफ में उसमें कोई बड़ा चेंज भी आ सकता है और किसी की लॉटरी आदि भी लग सकती है, डिपेंडिंग अपॉन जन्म कुंडली, दशा, महादशा, अंतरदशा, आपके ग्रह नक्षत्र। वाणी का बड़ा विशेष रोल रहेगा आपके second half of the month में। पहले हाफ में आपका खुद की ऑरा, आपका करेक्टर, आपका व्यक्तित्व ओवरऑल, आप कैसे लोगों को डील करते हैं, आप किस तरह से बात करते हैं, आप कैसे उसका ओवरऑल। और सेकंड में थोड़ा थोड़ा इसका आप किस तरह से बात करते हैं, सिंपल बात, बात बहुत बड़ी चीज़ है वाणी, किस तरह से आप लोगों से बिहेव करते हैं, बात करते हैं, उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा धन के मामले में, हानि या लाभ दोनों के केस में। इसके बाद देखिए तृतीय भाव में केतु हैं, तो पड़ोसियों से, भाइयों से, आसपास वालों से थोड़ा सा डिस्टेंसिंग लाएंगे, वैराग्य लाएंगे और दूसरे धर्म के प्रति, यात्राओं के प्रति रुचि बढ़ाएंगे। आप कुछ रिस्क ले सकते हैं लाइफ में जो आ, कई बार खुद ही प्रॉब्लम की तरफ जा सकते हैं। वो एक्चुअली वो एक लेसन है, आप अगर आप गलती नहीं करेंगे तो सीखेंगे कैसे, पर चांसेस है यहाँ गलती करने का, क्योंकि राहु नवम में आ रहे हैं। यही राहु और ये केतु आपको विदेश ले जा सकते हैं, अब्रॉड ले जा सकते हैं, बाहर घुमाने ले जा सकते हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु मजबूत हैं तो ये आपके लिए पॉजिटिव और अच्छा साबित हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन आपकी कुंडली में स्थिति कैसी है। राहु की दशा महादशा है, राहु शुभ भावों में है, केंद्र त्रिकोण के लॉर्ड के साथ हैं, और तो फिर वो आपको बाहर ले जाने के साथ साथ आपको वहां पर नाम भी दिला सकते हैं, आपको फर्श से अर्श पर भी बिठा सकते हैं, इस तरह का हो सकता है। अदरवाइज राहु का भाग्य में होना भाग्य में थोड़ी सी रुकावट लाता है, मेहनत ज़्यादा होती है, रिजल्ट कम आता है और पिता के साथ थोड़ी दूरी कर सकता है। ऊपर से चौदह तारीख के बाद सूर्य भी अष्टम में होंगे, तो चौदह तारीख के बाद आप स्वास्थ्य का ध्यान रखनी, अपने पिता का, अपने गुरुओं का, अपने से बड़ों का, खासकर पिता का।
इसके बाद देखिए हम चौथे भाव का स्वामी जो गुरु है आ, और वही सप्तम भाव का स्वामी भी है, चौथे का भी और सप्तम का भी, वो कहाँ बैठा है? आपके छठे भाव में आया हुआ है। तो माता से, मातृभूमि से, अपने स्पाउस और पार्टनर के साथ रिश्तों को बचा के रखें, बना के रखें। पढ़ाई लिखाई के मामले में बहुत ज़्यादा ध्यान दें। अगर आपकी गुरु की दशा महादशा है तो, अगर आपकी कुंडली में गुरु अच्छे हैं, शुभ हैं, तब तो आपको कुछ खास महसूस नहीं होगा। अगर वो नेगेटिव हैं और गोचर में उनकी दशा महादशा है और गोचर में यहाँ गए हैं तो पढ़ाई लिखाई में मन कम लगेगा, बहुत मेहनत करने के बाद कोई अच्छा रिजल्ट आएगा और आपके पति पत्नी के साथ जो रिश्ते हैं उनमें भी थोड़ी खटास आ सकती है अगर गुरु अच्छे नहीं है कुंडली में तो। अगर अच्छे हैं तो बस थोड़ा सा आप आपस में थोड़ा बहुत छोटा मोटा झगड़ा जो अक्सर होता ही है, सभी के बीच में होता है, उसके बाद चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। माता से भी डिफरेंस और ओपिनियन हो सकता है, पर उससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। रेमेडी क्या कर सकते हैं? केसर का तिलक लगाएं माथे पर, जीवा पर या गले पर भी लगा सकते हैं, नाभि में, और ओम नमो नारायणाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का पाठ कर सकते हैं बृहस्पतिवार वाले दिन। ओम ग्राम ग्रीम गुरुम सह गुरुवे नमः, उसका भी कर सकते हैं, गुरु के मंत्र का जाप कर सकते हैं। और जब नहाते हैं उसमें थोड़ी सी हल्दी का यूज कर सकते हैं नहाने के पानी में। इसी के साथ साथ गुरु का मतलब क्या है? ज्ञान है, बुद्धि है। ज्ञान मतलब इंटेलिजेंट है, विद्वता है, पुराण है, उपनिषद है, भगवत गीता, ये सब जो ज्ञान की किताबें हैं उनके प्रति रेस्पेक्ट करना, उनमें से किसी को थोड़ा बहुत पढ़ना और उसको फिर जीवन में अमल में लाने की बात करना, उसको धारण करना। धर्म वो है जिसको धारण करा जा सके। और गुरु नवम भाव के कारक हैं सूर्य के साथ, तो धर्म के कारक हैं। पंचम भाव के कारक हैं, वो भी धर्म का हाउस है, तो धर्म का पालन करें, सही रास्ते पे चलें, सही खुद भी चलें, दूसरों को भी सही रास्ते पे चलने की प्रेरणा दें, तो गुरु अच्छा रिजल्ट देते हैं। मंदिर वगैरह में जा सकते हैं, धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं, गुरुवार वाले दिन कुछ किसी की सेवा कर सकते हैं। जप, तप, व्रत और दान, इनमें से कोई भी चीज़ करेंगे तो उसका रिजल्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा। पर वो हर समय करना, ऐसा नहीं है कि आपने जब जप किया तो उसके बाद आप दूसरे हो गए। जप करने का मतलब है कि आपने अगर उसे जप किया है तो मन, वचन, कर्म, वाणी से किया, मन से किया, उसके बाद आपके कर्मों में भी वो झलकना चाहिए, दिखना चाहिए। इसके बाद अगर हम गुरु की दृष्टियों की बात करें तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, दसम पर दृष्टि, बारहवें भाव का दृष्टि और आपके धन के भाव पर दृष्टि, पैसे के भाव पर दृष्टि, वाणी के भाव पर दृष्टि। तो वाणी से धन बना कमा सकते हैं, वाणी से धन को लाने का कोई सोर्स आ सकता है, किसी ऐसे व्यक्ति से बात हो सकती है जो आपके लिए हेल्पफुल हो, खास करके कोई स्त्री हो सकती है। अगर 10 तारीख तक है तो उसके बाद भी स्त्री या फीमेल हो सकती है, वो आपकी माँ, बहन, आपकी कोई कलीग, आपकी कोई बॉस, कोई भी हो सकती है, उनसे कोई लाभ आपको होने की संभावना बनती है। कार्य के क्षेत्र में अच्छा है, खास करके तेरह तारीख के बाद, क्योंकि मंगल भी दसम भाव में आएंगे तो आप एनर्जी फील करेंगे और बहुत शक्ति आपके पास रहेगी, महत्वाकांक्षा आपकी बढ़ चढ़ के रहेगी और गुरु की वजह से काम थोड़ा बढ़ेगा भी, फैलेगा भी और आप अच्छा परफॉर्म भी कर पाएंगे, पर कंपटीशन रहेगा। आपके जो साथ वाले हैं वो पूरी कोशिश करेंगे कि आपसे आगे निकलें और आपको डिप्लोमेसी से, ज्ञान से, विद्वत्ता से आगे निकलने की कोशिश करनी है, सही रास्ते से आगे जाने की कोशिश करेंगे तो गुरु आपको पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। यहाँ पर किससे लड़ाई झगड़े की में ना पड़े, जब गुरु छठे भाव में है तो लड़ाई झगड़े आदि में जीत के चांस कम हो जाते हैं। प्रेम से, व्यवहार से, बातों से ही चीज़ों को सुलझाने की कोशिश करें अगर कोई बात होती भी है तो। पढ़ाई लिखाई के मामले में ध्यान दें, बहुत मेहनत करें, बच्चों का खास ख्याल रखें। गुरु बच्चों के कारक होते हैं। धन को लेकर जो भी निर्णय लेना है सोच समझ के लें, क्योंकि अभी गुरु यहाँ पर सितंबर तक रहने वाले हैं तो गुरु धन के कारक हैं। द्वितीय भाव का स्वामी तो आपके शुक्र हैं, पर गुरु धन के कारक हैं, तो ऐसे में पैसे से रिलेटेड बड़े बड़े जो निर्णय लेने हैं वो थोड़ा सोच समझ के लें, ऐसे ही ना ले लें। तो ये हमने गुरु की दृष्टियों को भी देख लिया। बारहवें भाव पर है तो बाहर ले जा सकती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से आपको लाभ करा सकती है, विदेशों में लाभ करा सकती है, खर्चा भी बढ़ाएगी, लाभ ही नहीं खर्चा भी बढ़ेगा डिपेंडिंग अपॉन कुंडली। और आप किसी की सहायता आदि में दान आदि भी दे सकते हैं, तो बिल्कुल दें दान, जितना हमको देना चाहिए उसी के अनुसार लें। ऐसा ना करें कि वो ज़्यादा ही दे दें कि फिर आपको ही प्रॉब्लम आए, क्योंकि उतना ही करें। वहाँ पर आपके अमाउंट से ज़्यादा आपकी जो कंसर्न है, आपकी जो भावना है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद हम आते हैं शनि महाराज पर। देखिए शनि महाराज पंचम के स्वामी हैं, पंचम में बैठे हैं और आपके श्रवणा नक्षत्र में है जो लाभ का नक्षत्र, तो मेहनत करने से लाभ होगा, हार्ड वर्क से लाभ होगा। शनि जब पंचम में होते हैं तो इजीली तो कुछ देते नहीं है, हार्ड वर्क तो यहाँ पे रहेगा, मेहनत तो होगी। कुछ लोग इसको पनौती बोल देते हैं, पर पंच में शनि ठीक ठीक ही है, क्योंकि अपनी राशि में है तो मेहनत करने से तो रिजल्ट आएगा। स्पाउस के साथ बिजनेस में भी काफ़ी काफ़ी मेहनत के बाद कुछ बातें बनेंगी, सिंपली ऐसे नहीं कि जैसे कोई बात होती अपने आप बातें बनती चली जाएंगी, वैसा नहीं रहेगा। और 2022 के अप्रैल तक ऐसा ही रहने वाला है, क्योंकि शनि जो है पंचम में है। शनि की जो दृष्टियां हैं वो सप्तम पर है, आपके एकादश भाव पर है और द्वितीय भाव पर है, तो वाणी को कड़वा ना करें। वाणी की वजह से कुछ रूखापन से या कटु भाषा आपने कहीं बोल दी गुस्से में, तो उससे परिवार में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, बंटवारे आदि की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है अगर आपका वो एज है उस तरह से। अगर आप स्टूडेंट ही हैं तब भी बहुत मेहनत करें और अपनी वाणी को थोड़ा सा कह सकते हैं सॉफ्ट रखें, डेलिकेटेड रखें। वाणी ऐसी बोलिए मन का आपा खोए, औरों को शीतल करे आप शीतल होए, तो आपके तब उससे आपको ज़्यादा लाभ हो पाएगा। अगर आप फैक्ट्री है आपकी, आपका कप, आपका चमड़े का बिजनेस है, कंस्ट्रक्शन है, में आप काम करते हैं, लोहे से जुड़ा हुआ कोई काम है, तो मेहनत करते रहेंगे और आपकी अच्छी दशा महादशा है तो लाभ रहेगा। शनि के लिए जो रेमेडीज हैं उसमें माता काली की पूजा, भगवान श्री कृष्ण की पूजा, हनुमान जी की पूजा, भोलेनाथ की पूजा, ये विशेष हैं। इसी के साथ साथ शमशान, मंदिर, हॉस्पिटल, जेल, यहाँ पर सेवा, दान, किसी तरह से कोई सहयोग शनिवार वाले दिन करेंगे तो बहुत अच्छा है, और अगर हर दिन करेंगे तो और भी अच्छा है, पर अगर कभी-कभी कर सकते हैं तो बेटर है, शनिवार का दिन चुने तो वो थोड़ा बेस्ट रहेगा। इसके साथ साथ पीपल, पीपल को, पीपल पर आप कह सकते हैं परिक्रमा, पीपल को जल देना, ये सब भी जो है शनि के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसके साथ साथ आपके जो परि, आपके जो समाज के सबसे नीचे तबके के लोग हैं, जो बिल्कुल जैसे कि जो साफ सफाई वाले जो होते हैं, साफ सफाई के कर्मचारी होते हैं, उनका उस महकमे या उनकी भी थोड़ी सहायता अगर आप किसी तरह से करते हैं, जो गरीब लोग हैं, पर बाहर वाले लोग नहीं, आपके परिवार में भी कोई विधवा है, कोई गरीब स्त्री है या गरीब पुरुष ही है, आपसे बड़े हैं, कमज़ोर हैं, बीमार है कोई व्यक्ति जिसको सहायता की ज़रूरत है, तो उनको दिल से सहायता करेंगे तो भी शनि शुभ फल देते हैं। धर्म पे चलने से शुभ फल देते हैं। शनि को झूठ, छल, कपट, जलन, इस सबसे सख्त नफरत है। तो इन सब चीज़ों से जितना हो सके बचने की कोशिश करें और बेटर है कि आप अच्छाई पे ध्यान दें तो बुराई तो अपने आप फिर धीरे धीरे कम हो जाती है। जहाँ उसको इग्नोर करने की कोशिश करते हैं तो वो चीज़ मन में आती है, बस आप ध्यान दूसरी तरफ लगा दीजिए, वो चीज़ बढ़ेगी तो वो अपने आप ही कम हो जाएगी। शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो पति पत्नी के बीच में थोड़ी दूरी लाएगी। शनि की जो पंचम पर दृष्टि है लाभ को थोड़ा कम करेगी, प्रयास ज़्यादा होगा, लाभ थोड़ा कम होगा। और धन के भाव पर भी शनि की दृष्टि जो है कि जो लाभ भी होगा तो बचत जो है वो थोड़ी कम कम होगी, इस तरह शनि करेंगे।
तो हमने शनि को देखा, गुरु को देखा और शुक्र, बुध और सूर्य को देखा। अब देखते हैं हम आपके मंगल और राहु को। देखिए मंगल और राहु का अंगारक योग पिता के भाव में, पिता, गुरु और आपसे जो बड़े हैं उनसे थोड़ी दूरी दिखाता है। यात्रा के प्रति थोड़ा संभल के रहें, जब भी लंबी यात्रा करें तो थोड़ा ध्यान रखें अपना। और कहीं अब्रॉड पढ़ने जाते हैं, बाहर जाते हैं तो योग बिल्कुल है आपका, आप जा सकते हैं, पर यात्रा के दौरान डॉक्यूमेंट्स वगैरह पूरे चेक करके चलें और ध्यान रखें कि कुछ संभल के रहें यात्रा के दौरान। यहाँ जो मंगल आए हैं, मंगल आपके तृतीय से हैं, अष्टमे से हैं, आपकी कुंडली के भाव के अकारक ग्रह हैं, तो पिता की सेहत का गुरुओं के साथ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग, बॉस के साथ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, इस बात का ध्यान रखें। और यहाँ बैठे जो मंगल है वो खर्चा भी आपका बढ़ाएंगे, खर्चा बढ़ाएंगे, छोटे भाई बहनों के साथ भी दूरी ला सकते हैं, पड़ोसियों के साथ दूरी ला सकते हैं। माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, क्योंकि चतुर्थ भाव जो कि माता, मातृभूमि, खेत, जमीन, घर, वाहन, समाज में स्थिति, किसी व्यक्ति का जो अंत का समय है, राजगद्दी, सपोर्ट, अपनों से सपोर्ट वो दिखाता है, वो भी अष्टम छठे भाव में है। और जो दृष्टि आ रही है मंगल की, वो भी आ रही है आपके चतुर्थ भाव पर। तो दो चीजें हो रही है माता और मातृभूमि से संबंधित। घर, गाड़ी, भूमि, वाहन, बंगला आदि खरीदते वक्त ध्यान रखें। कम योग है पहली बात तो खरीदने के, और बाई चांस ऐसा कुछ होता भी है तो डॉक्यूमेंट्स वगैरह बिल्कुल चेक करें और सारी कि आप जिससे ज़मीन ले रहे हैं वो वहाँ पर सब ठीक तो है, इस सब का ध्यान रखेंगे तो चीज़ें ठीक रहेंगी। मंगल फिर दसम में आ जाएंगे आपके। इस दसम में आने के बाद भी माता के भाव पर दृष्टि रहेगी। घर, घारी, भूमि, वाहन, मंगला का योग जरूर बनाते हैं, पर इस चीज़ का ध्यान रखना है, अवेयर रहना है। दसम में आने के बाद मंगल की दृष्टि लग्न पर आएगी, गुस्सा बढ़ सकता है। आधे महीने के बाद थोड़ा सा शॉर्ट टेम्परनेस आप फील कर सकते हैं। बच्चों के साथ जो रिश्ते हैं उसको थोड़ा सा ध्यान रखें। पढ़ाई लिखाई में और भी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि मंगल की अष्टम दृष्टि जो है पंचमेश पर भी आएगी और शनि मंगल की दृष्टि संघर्ष मतलब मेहनत काफ़ी करेंगे गोल के प्रति एकदम, तब जाके सफलता मिलेगी, किस्मत से तो नहीं मिलेगी। तो पूरा कार्य करें, गोल पे लगे रहें, इधर उधर अपनी एनर्जी वेस्ट मत करें। वैसे भी देखिए, अगर कुछ बड़ा आप बनना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो बड़ा बनना होगा। सूरज की तरह चमकना चाहते हैं तो सूरज की तरह जलना भी सीखना होगा। अब थोड़ा सा ही आएगा, ऐसा कैसे, कहाँ कहाँ जाए। देखिए पहले तो आपका गोल होना चाहिए, फिर उसके लिए कोई रास्ता निकलेगा। जब गोल ही नहीं है तो रास्ते का कोई मतलब नहीं है। अगर आपको यही नहीं पता जाना कहाँ है, अब अगर ये नहीं भी पता तो जहाँ तक पता है वहाँ तक चलिए, फिर वहाँ से कोई रास्ता निकलेगा। रुकिएगा मत, चलते रहिएगा। जैसे विवेकानंद ने कहा है, उठो, जागो और आगे बढ़ते रहो जब तक लक्ष्य को पा नहीं लेते। और ये ये लक्ष्य जो है एक यात्रा है, ऐसा नहीं है कि लक्ष्य पा लिया तो अब बैठ गए हैं। वो चलते रहना, बढ़ते रहना, यही जिंदगी है।
जो ये कहता है ना कि कहाँ जाना है, वो भी कहीं ना कहीं जा रहा है। सांसें जब तक चल रही हैं, जीवन है तो गति है, और गति है तो कहीं ना कहीं जाना तो है ही। बस यही है कि आप उसको अगर कर्मयोग के रास्ते पर चलते हैं जो श्री कृष्ण ने कहा है, तो वही आपको मोक्ष की तरफ ले जाएगा। और अगर आप उसको दूसरी तरह से करते हैं, रिजल्ट ओरिएंटेड करते हैं, तो फिर उस वो आपको फंसा देगा, मोह में बांध देगा। तो ये थोड़ा समझने का अंतर है। खैर, ये था मेरी तरफ से कन्या के लिए अगले वाले महीने का जो मासिक फल है। मुझे आशा है आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आप थोड़ा जो महीने के त्यौहार हैं जल्दी से बता देता हूं आपको, क्योंकि त्यौहार बहुत महत्वपूर्ण है। सात तारीख को पाप मोचनी एकादशी है, नौ और चौदह तारीख का प्रदोष व्रत है, दस तारीख की महाशिवरात्रि है, माफ़ कीजिएगा चौबीस तारीख का प्रदोष व्रत था, दस तारीख की महाशिवरात्रि, बारह तारीख की अमावस्या, और अगले ही दिन से नौ दुर्गे स्टार्ट हो रहे हैं, माता की पूजा स्टार्ट होगी, जो कि आपका बाईस तारीख को लास्ट दिन है। इक्कीस तारीख की आपकी रामनवमी है, तेईस तारीख की कामदा एकादशी है, सत्ताईस तारीख की हनुमान जयंती और पूर्णिमा है, तीस तारीख की संकष्टी है। और एक बार फिर से आपको अपने नव वर्ष की शुभकामनाएं, और आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, ट्विटर का, तो प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। इसी तरह साथ में बने रहिए। अगली मुलाकात तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।